नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel में एक और नई वीडियो के साथ। अगर आप लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। हम लोग आज देखेंगे निमहांस के बारे में, जो कि मैसेज भी कमेंट में आ रहे थे कि इस हॉस्पिटल के बारे में। तो मैं बताना चाहता हूँ, इस हॉस्पिटल, ये हॉस्पिटल स्पेशल, इसका नाम ही है national institute of mental health and neuro science. Mental health जो भी मानसिक बीमारियाँ हैं और नर्व वर्व से रिलेटेड, जो भी इससे रिलेटेड है मानसिक बीमारी, Psychiatry, neurology और न्यूरोसर्जरी, स्पेशल इसी के लिए ये हॉस्पिटल। और ये एशिया का नंबर वन हॉस्पिटल है और इंडिया में भी इसका रैंक टॉप थ्री में आता है। और बहुत लोग बोल रहे, मुझे कमेंट आ रहे थे कि मुझे मतलब नर्व का प्रॉब्लम वहाँ जाने से बहुत जो परेशान हो गए हैं लोकल में दिखाकर, कहीं भी अपने जगह में अपने जो भी स्टेट से हैं आप लोकल में डॉक्टर को दिखा रहे हैं Psychiatry से रिलेटेड, जिनको ओसीडी, सिजोफ्रेनिया या और एपिलेप्सी, जितने भी मानसिक बीमारी हैं, पागलपन और भी जो भी मतलब दिमागी बीमारी है, आप यहाँ पर ट्रीटमेंट करा सकते हैं और कम पैसे में। यहाँ मात्र ट्वेंटी रुपीज़ रजिस्ट्रेशन फ़ीस लगती है और मेडिसिन भी बहुत कम कॉस्ट में यहाँ पे उपलब्ध है। और अपॉइंटमेंट आप ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी माध्यम से ले सकते हैं। मैं ऑलरेडी इस पर चालीस से पचास वीडियो बना चुका हूँ। मेरे ही वीडियो में आप जो प्लेलिस्ट है, आप प्लेलिस्ट में देखेंगे nimhans Hospital का एक अलग ही बना हुआ है, जिसमें चालीस से ज़्यादा वीडियो मैं दे चुका हूँ। और न्यूरोसर्जरी और neurology department से जो भी आप लोगों को है, मैं इसमें फिजियोथेरेपी, उसके बाद स्पीच थेरेपी और भी जितने भी मानसिक मेंटल हेल्थ, एंजाइटी ये सब हैं, जो लोग डिप्रेशन में, स्टूडेंट लोग जो डिप्रेशन में हैं, कोई ट्रॉमा आ गया उनको जो कि रिकवर नहीं कर पा रहे हैं, तो आप लोग यहाँ इस हॉस्पिटल में जाकर आप ट्रीटमेंट ले सकते हैं। ये बेंगलोर में है। एक्चुअली मुझे भी पहले पता नहीं था ये हॉस्पिटल के बारे में, तो मैं सर्च वर्च वगैरह करके मुझे पता चला। तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ यहाँ बहुत अच्छा ट्रीटमेंट और बहुत अच्छा केयर किया जाता है पेशेंट का। और मैं ऑलरेडी बहुत सारा इन्फॉर्मेशन दे चुका हूँ, तो मैं आपको यहाँ इसका मैं रैंकिंग भी दिखा रहा हूँ इस हॉस्पिटल का। ये एक्चुअली कॉलेज भी है, तो ये ये स्टूडेंट के लिए ये सब रैंकिंग है।
N R I F data में ये इसका फोर इंडिया में चारवां रैंक है। और जो कि मेंटल हेल्थ और भी जो भी मानसिक बीमारी, पहले लोग आगरा, ये रांची या आगरा में जाते थे अपने जो भी मेंटल हेल्थ के लिए, जो मानसिक बीमारी से रिलेटेड, आप यहाँ मतलब यहाँ पे भी ट्राई कर सकते हैं निमहांस में। और भी कोई जानकारी चाहिए आप मेरे ही चैनल में आप देख देख सकते हैं मैं किस तरह से अपॉइंटमेंट लेना, मैं बहुत सारा वीडियो मैं ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ। और कितने खर्च होंगे वहाँ, हॉस्पिटल के आसपास रहने की क्या सुविधा है, खान खाने की क्या सुविधा है, अगर आप वहाँ एडमिशन ले चुके हैं तो वहाँ कितना खर्च पड़ेगा और कितने कॉस्ट होगा ट्रीटमेंट के लिए। ऑलरेडी मैं ये सब वीडियो मैं ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ बहुत सारा, मतलब आप मेरे ही इसी चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ पे nimhans Hospital Bangalore बोल के है, उसमें आप वो प्लेलिस्ट को आप क्लिक करेंगे, उसमें करीब चालीस से ऊपर वीडियो है। आपको ऐसा आप वीडियो अगर देख लेंगे तो आपको कोई कठिनाई या कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ऑनलाइन लेना है एडमिशन या ऑफलाइन, मैं ऑलरेडी उस पर भी वीडियो बना चुका हूँ, आप देख सकते हैं। इसलिए फिर भी ना समझ में आए या कोई डाउट हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करेंगे, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई और जानकारी हो या आप मुझे कमेंट करेंगे, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, thank you.